Friends welcome to our new video of Yes Bank. तो फ्रेंड्स YES BANK का हमारा कोई भी वीडियो उठा के देख लेना आप, जो मैंने रिसेंट डेज में जो है पोस्ट किए हैं। और मैंने हर बार फ्रेंड YES BANK के बारे में बोला है कि जिस तरीके के का रैली जो है वोडाफोन आइडिया में हमें देखने को मिला, उसी तरीके का जो शॉर्ट टाइम रैली है हमें YES BANK में देखने को मिल सकता है। और मैंने बाइंग प्राइजेस बोले थे एनीथिंग नियर बाय 11 टू 12, एक अच्छा खासा गेन पाने के लिए। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में जो है आप देखिए ऑलमोस्ट 5% का उछाल हमें देखने को मिल रहा है, which is more than 5% actually, क्योंकि अगर हम 5% कैलकुलेट करेंगे तो वो 13.65 होता है, लेकिन इसने आज जो हाई बनाया वो है 13.70, तो ऑलमोस्ट 5.5% के ऊपर की जो है तेज़ी हमें देखने को मिल रही है YES BANK में। बहुत अच्छा वॉल्यूम भी ट्रेड हो रहा है। उसके पीछे के रीज़न जानेंगे, कल भी मैंने रीज़न बताया था, लेकिन I think ज़्यादातर लोगों ने वो वीडियो देखा नहीं था, इसलिए मैं ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को फिर से प्रोवाइड करना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स उससे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगा एक छोटी सी आप लोगों को, जो भी वीडियो मैं डालता हूँ मेरे चैनल के थ्रू, प्लीज़ उसको शॉर्ट टाइम में देख लिया कीजिए और मैंने चैनल, मेरा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऑन टाइम इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो फ्रेंड्स कल ही का अपडेट था इवनिंग में, विद इन 15 मिनट्स मैंने वो अपडेट आप लोगों तक पहुंचा दिया था। क्या वो अपडेट था कि Yes Bank board approves fund raising proposal up to 10,000 crore. तो फ्रेंड्स YES BANK का जो बोर्ड अप्रूवल है वो मिल गया है YES BANK को, जो 10,000 करोड़ रुपए का फंड जुटाने की बात चल रही थी रिसेंट डेज में, और बोर्ड की तरफ से उसको अप्रूवल आ चुका है। और उसी के चलते जो है हमें इतना अच्छा रैली जो है, अ, YES BANK में देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे YES BANK के जो बोर्ड है उन्होंने 10,000 करोड़ की जो, अ, फंड रेज का जो प्लान था उसका अप्रूवल जो है अभी तक वेट कर रहा था, जो कि कल प्रपोज किया गया और बोर्ड ने उसको अप्रूव भी कर दिया। तो ये बहुत पॉजिटिव साइन है फ्रेंड्स, लॉन्ग टर्म के लिए भी, शॉर्ट टर्म के लिए भी। शॉर्ट टर्म के लिए हमें रिजल्ट आज से आज ही दिखने को मिल गया है, जहाँ पे 5% के ऊपर की तेज़ी देखने को मिल रही है। लेकिन लॉन्ग टर्म की अगर हम बात करेंगे तो डेफिनेटली ये 10,000 करोड़ YES BANK को लॉन्ग रन में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे उनका बिजनेस रीगेन करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आप कि किस तरीके का चार्ट हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पे 13.50 का लो बना आज और 13.70 का हाई बना। अगर इसी तरीके का वॉल्यूम I think बढ़ता रहा तो डेफिनेटली ये 13.80 या 13.7590 तक भी जा सकता है। अभी भी सेशन ख़त्म होने में ऑलमोस्ट हाफ आवर बाकी है, तो एक अच्छा खासा रैली हमें देखने को मिल सकता है YES BANK में। तो फ्रेंड्स अच्छा खासा मुनाफा जिन लोगों ने हमारे व्यूज वीडियोस देख के जो है 11 टू 12 रुपीज़ के आसपास बाय किया होगा, वो लोग ऑलरेडी जो है 15% का से ऊपर का जो है रिटर्न अभी होल्ड करके बैठे हैं। और फ्रेंड्स अगर इसमें वोडाफोन आइडिया जैसी रैली आती है तो ये हमें 16, 17, 19 या 21 तक की जो प्राइजेस है उनको टच करता हुआ दिख सकता है। तो एक अच्छा ब्रेकआउट इसलिए आ सकता है फ्रेंड्स क्योंकि अगर लास्ट वन ईयर का अगर हम चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे जनवरी में जो है इसमें उछाल देखने को मिला था, लेकिन उसके बाद जो है स्पेशली अगर हम जून के बाद की बात करेंगे तो ये कंटिन्यूसली एक रेंज बाउंड में ही चल रहा है, जहाँ पे ये 12 टू 15, 12 टू 14 इसी रेंज में जो है ट्रेड कर रहा है। तो एक अच्छा खासा बाउंस बैक भी हमें देखने को मिला YES BANK में और आगे भी ये शेयर बुलिश रह सकता है। लेकिन जो लोग इसको लॉन्ग टर्म के लिए कंसिडर करना चाहते हैं उनको कोई वरी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये शेयर थोड़ी टाइम के लिए अप भी जाता है या डाउन भी जाता है तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है उनको इसको तीन से चार साल का टाइम देना पड़ेगा, तब जाके आपको थ्री एक्स फोर एक्स के रिटर्न आई थिंक ईजिली मिल सकेंगे। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था YES BANK की इस वीडियो में। Thank you for watching this video and please subscribe my channel ताकि आपको YES BANK से रिलेटेड सारे अपडेट फ्यूचर में मिलते रहे। Thank you.